नमस्कार दोस्तो आज की ये वीडियो आप सभी राजस्तान वास्यों के लिए बहुती खास रहने वाली है इसी के साथ में आप सभी राजस्तान वास्यों को बहुती अच्छे खुसकबरी भी है क्योंकि राजस्तान में पूरी तरह से जल्द ही लोकडाउन हटने वाला है और जल्द ही इसकी गोशना होने वाली है आपको बता दे 8 जून से राजस्तान में मिनी अनलोक 2.0 के सुरुआत हो गई है जिसमें लोकडाउन खोलने से सम्मंदित बहुत सारी चूटे दी गई है यहां तक की परिवेहन को भी 10 जून से सुचारो रूप से चालू कर दिया गया है दोस्तो आज की खुशकवरी हम यहां पर देख लेते हैं दोस्तो राजस्तान से जुड़ी हर छोटी से छोटी कबर सबसे पहले इस चैनल पर आपको सबसे पहले अपडेट की जाती है यहां पर आप पूरा विबरन देख सकते हैं राजस्तान में अब कोरोना की दूसरी लहर लगवक समाप्ति की ओर है सौंवार को प्रदेश में 90 दिन बाद 629 ही नई रोगी आए हैं दोस्तो यह सबसे बड़ी आपके लिए खुशकवरी है किसी भी जिले में पिचेतर से जादा केस नहीं है जो बड़ी राहत की बात है यानि कि 24 जिलों में कोरोना के मातर 25 से कम नई केस सामने आए है आगर हम देगे तो सवाई मादवपूर जिले में एक भी नए संग्रमित व्यक्तिव कोरोना पोजिटीव नहीं मिला है जैपूर में अगर हम बात करें तो जैपूर में भी संग्रमन काफी कम हो गया और अब दोस्तो जब कोरोना संग्रमन ही नहीं रहेगा राजिस्थान में तो लोगडाउन किस बात का आपको बता दे कि लगातार CMS गलोत रहात दे रहे हैं यानि कि लोगडाउन में लगातार छूट दे रहे हैं और दोस्तो आप सभी को पता है जब परिवेहन ही चालू हो जाएगा आवा गमन ही चालू हो जाएगा तता दुकान खोलने का समय जब 6 बजे से और साम 4 बजे तक हो जाएगा तो इससे बड़ी आपके लिए खुसकवरी क्या होगी दोस्तो अब आपको बता दे कि थर्ड फेज आएगा थर्ड फेज में आपको लोगडाउन पूरी तरह से यहाँ पर खोल दिया जाएगा क्योंकि जिस परकार से कोरोना पोजिटिव एक्तियों के संक्या रही है यहाँ पर आप देख सकते हैं इक दिन में मात्र अब दोस्तो पूरे राजिस्तान में 639 केस रह गई हैं जो कि यह पहले 17000 से 18000 केस आ रही थे अब दोस्तो यह इतने रही तो अब लगता है मात्र 5 दिन और लगेंगे जो यह जो े प्ज़िटिव केस आ रहे हैं और राजिस्तान में कोरोना खतम तो लो झाल झाल